दिल्ली के कोचिंग सेंटर में हुए हादसे के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे, लेकिन अब इस मामले ने सियासी रूप भी ले लिया है, क्योंकि अब कोचिंग में हुए हादसे पर ऐसे ऐसे खुलासे हो रहे हैं जिसने इस मामले को नया रूप दे दिया है। क्योंकि सरकारी आंकड़ों के मुताबिक कोचिंग में हुए हादसे में सिर्फ तीन स्टूडेंट ने ही अपनी जान गंवाई है, लेकिन ऐसी खबर भी आ रही है जिसमें यह आंकड़ा ज्यादा बताया जा रहा है और कहा जा रहा है कि तीन नहीं पंद्रह छात्रों की जान गई है। तो सवाल है कि अगर ऐसा हुआ है तो आंकड़े क्यों छिपाए गए और किसके कहने पर ऐसा किया गया? तो क्या कुछ है पूरा मामला और अब इस मामले में क्या कुछ हो रहा है, इसी का पूरा कच्चा चिट्ठा खोलेंगे। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह और आप देख रहे हैं हमारा खास शो कच्चा चिट्ठा।
कोचिंग हादसे में सबसे बड़ा खुलासा, क्या छिपाई गई मरने वालों की संख्या? किसकी लापरवाही से हुआ इतना बड़ा हादसा? लगातार छात्र कर रहे हैं विरोध प्रदर्शन।
सेंट्रल दिल्ली के Old Rajendra Nagar इलाके में राव आईएएस स्टडी सर्कल में basement में पानी भरने से तीन स्टूडेंट की मौत हो गई। इनमें दो लड़कियां शामिल हैं। घटना 27 जुलाई की है और शासन से लेकर तीन दिन बाद यानी 29 जुलाई को नींद से जाग गया। केंद्र सरकार ने जांच के लिए सात सदस्यीय उच्च स्तरीय कमेटी का गठन किया। ये कमेटी हादसे की जांच करेगी और जवाबदेही तय करेगी, नीति में बदलाव की सिफारिश करेगी और सरकार को 30 दिन के अंदर अपनी रिपोर्ट सबमिट करेगी। उसमें यह बताएगी कि ऐसे हादसे रोकने के लिए क्या उपाय लागू किए जाने चाहिए। इस बीच दिल्ली के उपराज्यपाल वीके सक्सेना भी 29 जुलाई को मौके पर पहुंचे और उन्होंने स्टूडेंट से बात की। एलजी ने आश्वासन दिया कि जिम्मेदारी तय की जाएगी और एक्शन भी लिया जाएगा। उन्होंने हादसे में मारे गए तीनों स्टूडेंट्स के परिजन को 10-10 लाख रुपए मुआवजा दिए जाने का ऐलान कर दिया। घटना के लिए दोषी पाए जाने वाले दिल्ली अग्निशमन सेवा, पुलिस और दिल्ली नगर निगम यानी कि एमसीडी के अधिकारियों के खिलाफ 24 घंटे के भीतर कार्रवाई का आश्वासन दिया गया। हालांकि छात्रों का गुस्सा कम नहीं हुआ। उनका कहना है कि हमें मुआवजा नहीं चाहिए, हमें न्याय चाहिए।
आपके खिलाफ बीजेपी कांग्रेस धरने पर।
इस हादसे पर राजनीति भी खूब देखने को मिली। एमसीडी को लेकर सदन में भी जमकर बवाल हुआ, जिसके कारण सदन की कार्यवाही स्थगित करनी पड़ी। दिल्ली की सत्ता में काबिज आम आदमी पार्टी के साथ मिलकर आम चुनाव लड़ने वाली कांग्रेस भी मैदान में आई और धरना दिया। एमसीडी बैठक स्थगित होते ही बीजेपी कांग्रेस के नेता धरने पर बैठ गए। बीजेपी ने भी केजरीवाल सरकार को घेर लिया। बीजेपी ने जल बोर्ड, फायर सर्विस और एमसीडी के विरोध में आप कार्यालय के बाहर प्रदर्शन किया।
बीजेपी ने सीएम केजरीवाल का इस्तीफा भी मांगा। वहीं आम आदमी पार्टी ने भी नालों से गाद निकालने के निर्देश जारी करने में कथित तौर पर विफल रहने वाले अधिकारियों को बर्खास्त करने की मांग की और एलजी सचिवालय के पास विरोध प्रदर्शन किया।
संसद में भी गूंजा मामला।
ये मामला संसद में भी गूंजा और लोकसभा में बीजेपी सांसद बांसुरी स्वराज ने दिल्ली सरकार को जिम्मेदार ठहराया। सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव ने पूछा कि यूपी सरकार अतिक्रमण पर बुलडोजर चलाती है, क्या यहाँ भी बुलडोजर चलाया जाएगा? कांग्रेस सांसद शशि थरूर ने कहा कि सेफ्टी मानकों का उल्लंघन हुआ है, नालों की सफाई की जानी चाहिए। ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति यानी कि दोबारा से रोकने के लिए कदम उठाए जाने चाहिए। दिल्ली पुलिस ने एमसीडी को भी नोटिस दिया है और जानकारी मांगी है। दिल्ली पुलिस ने पूछा कि Old Rajendra Nagar इलाके में ड्रेनेज सिस्टम की जिम्मेदारी किस अफसर की है, इलाके में साफ सफाई का काम कौन देखता है, क्या क्षेत्र में ठेके पर भी किसी को काम दिया गया था?
एक्शन में आई एमसीडी बुलडोजर लेकर पहुंची।
दिल्ली नगर निगम की टीमें भी 29 जुलाई को एक्शन में देखी। टीमें बुलडोजर लेकर मौके पर पहुंची और कोचिंग सेंटर वाले इलाकों में अतिक्रमण पर बुलडोजर चलाया गया। Old Rajendra Nagar में बरसाती पानी की नालियों को कवर करने वाले अतिक्रमण को ध्वस्त कर दिया गया। यह अभियान अगले कुछ दिन तक जारी रहेगा। इससे पहले एमसीडी की टीमों ने Old Rajendra Nagar और मुखर्जी नगर में ऐसे करीब 20 कोचिंग सेंटर सील हुए, जहां बेसमेंट में लाइब्रेरी और क्लासेस संचालित किए जा रहे थे। एमसीडी का कहना है कि अतिक्रमण के कारण ये सब हुआ। कई कोचिंग सेंटर्स ने बिल्डिंग का निर्माण किया और ड्रेनेज सिस्टम बंद कर दिया। लापरवाही पाए जाने पर एक जे और को नौकरी से निकाल दिया गया है, एक ए को सस्पेंड कर दिया गया है। क्षेत्रीय एक्सेन को कारण बताओ नोटिस दिया गया है। जांच में सामने आया है कि बारिश होने से अतिरिक्त पानी सड़क पर जमा हो गया था। सड़क किनारे जो नालियां हैं उन्हें अतिक्रमणकारियों ने ढक दिया, जिससे साफ सफाई भी नहीं हो पाती थी और जब बाढ़ आई तो सैलाब सड़कों पर आ गया।
अब तक सात गिरफ्तारियां।
पुलिस ने अब तक सात गिरफ्तारियां की हैं। इनमें कोचिंग सेंटर के मालिक अभिषेक गुप्ता और कोऑर्डिनेटर देशपाल, चारों बिल्डिंग मालिक और उस SUV कार के ड्राइवर मनोज कथूरिया को भी अरेस्ट किया गया, जिसकी वजह से सड़क का पानी प्रेशर से बढ़ा और कोचिंग सेंटर का गेट तोड़कर बेसमेंट में घुस गया। सातों आरोपियों को कोर्ट में पेश किया गया, जहां से चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में इनको तिहाड़ जेल भेज दिया गया। बिल्डिंग के चार मालिक हैं। पुलिस उपायुक्त एम हर्षवर्धन का कहना है कि बिल्डिंग की हर एक मंजिल के अलग-अलग व्यक्ति मालिक हैं। इनमें तेजिंदर सिंह, परविंदर सिंह, हरविंदर सिंह और सरबजीत सिंह का नाम शामिल है।
क्या हादसे रोक पाएंगी एजेंसियां?
अब बड़ा सवाल ये उठता है कि देर से जागी एजेंसियां क्या Old Rajendra Nagar जैसे हादसे रोक पाएंगी या ऐसे हादसे दोबारा नहीं होंगे? हालांकि यह कह पाना मुश्किल है, लेकिन अब तक यही देखने को मिलता रहा है कि हादसे के कुछ दिनों तक ही सरकारी एजेंसियां सक्रिय रहती हैं, एक्टिव रहती हैं और कड़ाई से नियमों का पालन करवाए जाने का दावा करती हैं। बाद में हालात जस के तस हो जाते हैं और बेपरवाह सिस्टम लोगों को उनके हाल पर छोड़ देता है। दिल्ली में इस तरह के हादसों से न सिर्फ सिस्टम की पोल खुलती है, बल्कि लोगों की जिंदगी भी खतरे में चली जाती है। यहाँ केंद्र सरकार, दिल्ली सरकार, उपराज्यपाल और दिल्ली नगर निगम के हाथों में व्यवस्थाएं संभालने की जिम्मेदारी है। जब कोई बड़ा हादसा होता है तो प्रशासन ताबड़तोड़ एक्शन लेने के दावे करता है, कड़े नियम लागू करने का आश्वासन देता है, कुछ लोगों के खिलाफ एक्शन भी लिया जाता है, लेकिन वक्त के साथ पूरा सिस्टम सुस्त पड़ जाता है। जून 2023 में भी मुखर्जी नगर स्थित एक coaching centre में आग लग गई थी। जान बचाने के लिए स्टूडेंट्स बिल्डिंग की तीसरी मंजिल से कूद गए थे। इस घटना के बाद फायर ब्रिगेड की एनओसी से लेकर निर्माण कार्य तक पर सवालों के घेरे में थे। एमसीडी से लेकर अन्य जांच एजेंसियों ने ऑडिट किए जाने का दावा किया था, लेकिन कुछ दिन बाद फिर वही हालात बन गए और अब Old Rajendra Nagar जैसे हादसे ने सिस्टम को सवालों के घेरे में खड़ा कर दिया है। दिल्ली में ऐसे हादसों की लंबी लिस्ट है। फिलहाल इस घटना के बाद उपराज्यपाल कार्यालय ने एक बयान में कहा कि इस साल की शुरुआत में दिल्ली हाईकोर्ट के आदेश के तहत गठित एमसीडी और डीएफएस की एक संयुक्त टास्क फोर्स राजेंद्र नगर क्षेत्र की सभी बिल्डिंगों का सर्वे करेगी। यह सभी बेसमेंट और अन्य अवैध स्ट्रक्चर को सील करेगा जो बिल्डिंग बायलॉज एमपीडी 2021 और अग्नि सुरक्षा मानदंडों का उल्लंघन कर रहे हैं।
शिकायतें हुई लेकिन क्यों किया गया नजरअंदाज?
जांच में पता चला है कि बिल्डिंग मालिक ने एमसीडी से जो क्लियरेंस सर्टिफिकेशन हासिल किया था उसमें साफ लिखा था कि ग्राउंड फ्लोर के नीचे बनी पार्किंग और उसके नीचे बने बेसमेंट का इस्तेमाल सिर्फ वाहनों की पार्किंग और स्टोरेज के लिए किया जाएगा, लेकिन उसकी जगह यहाँ लाइब्रेरी संचालित की जा रही थी। दिल्ली फायर सर्विस ने 9 जुलाई को ही इस बिल्डिंग की एनओसी 3 साल के लिए रिन्यू की थी। इतना ही नहीं, 24 जून को छात्रा कनिष्का तिवारी ने coaching centre के बेसमेंट में पानी भर जाने की शिकायत दिल्ली सरकार के लोक निर्माण विभाग यानी कि पीडब्ल्यूडी में की थी। इस शिकायत में उन्होंने क्षेत्र में जलभराव की समस्या को उजागर किया था। कनिष्का तिवारी को पीडब्ल्यूडी के अधिकारियों से कंफर्मेशन भी दिया गया कि उनकी शिकायत आगे एमसीडी को फॉरवर्ड कर दी जाएगी। सूत्रों का कहना है कि पुलिस जांच में यह भी पता चला है कि एक स्टूडेंट ने महीने भर पहले दिल्ली सरकार के पास शिकायत दर्ज कराई थी। बेसमेंट में अवैध रूप से लाइब्रेरी संचालित की जा रही है, हालांकि कोई एक्शन नहीं लिया गया। यह पहली बार नहीं है जब बारिश का पानी किसी लाइब्रेरी में भर गया हो। Old Rajendra Nagar में ऐसी कई बिल्डिंग है जिनमें बेसमेंट में लाइब्रेरी का संचालन किया जा रहा है और उनमें बारिश का पानी भर जाता है। पुलिस जांच में पता चला है कि बिल्डिंग मालिकों ने 2021 में बेसमेंट को coaching centre को किराए पर दे दिया।
बेसमेंट में जल निकासी की व्यवस्था नहीं थी। अब पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट के बारे में एमसीडी अधिकारियों से पूछताछ कर सकती है। अब देखना होगा कि इस मामले में आगे क्या कुछ एक्शन देखने को मिलता है। क्या उन बच्चों को न्याय मिलेगा जिन्होंने हादसे में अपनी जान गंवा दी? कच्चा चिट्ठा में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।